हेलो बच्चों, good morning, hope you are doing well. कैसे हैं आप सब लोग? चलिए, कल हम लोगों ने रिप्रोडक्शन के फर्स्ट चैप्टर का सेशन स्टार्ट किया था और उसमें हम लोग आ, कुछ टॉपिक्स कवर कर चुके थे, कुछ बेसिक टॉपिक्स। एक बार हम उसका बैकफ्लैश में जाके थोड़ा सा देख लेते हैं मूवी के ट्रेलर की तरह। तो हमने वहाँ पे पहले कवर किया था लाइफ स्पैन और हमने एनसीईआरटी के कुछ ऑर्गेनिजम्स के चार्ट के थ्रू हमने लाइफ स्पैन देखे थे, है ना। Then हमने कवर किया था एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में डिफरेंस, है ना। बेटा यहाँ पे एक टर्म आपकी रह गई थी, है ना, वो मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहूँगी। मैंने आपको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये बता दिया था कि उसमें गैमेट्स का फ्यूजन फॉर्मेशन नहीं होता है, सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, वेरिएशन नहीं आती है, रैपिड प्रोसेस है, है ना। ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दी थी। इसमें जो ऑर्गेनिजम्स है वो कम एडवांस होते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ऑर्गेनिज्म ज़्यादा एडवांस होते हैं। ये सब चीज़ें क्लियर हो चुकी थी। अपार्ट फ्रॉम this कुछ पॉइंट्स रह गए थे, है ना, तो मैं एक बार वो पॉइंट्स रिवाइज करना चाहूँगी। देखिए, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो डॉटर सेल्स बनती हैं, जो डॉटर सेल्स बनती हैं वो जेनेटिकली और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होती हैं। किससे? क्या बोला मैंने? जैसे मेरे पास ये एक अमीबा है, है ना, ये अमीबा है और इससे इसकी दो डॉटर सेल बनी है। ये दोनों इसके चाइल्ड हैं या ऑफस्प्रिंग है या इसकी डॉटर सेल है, हम कुछ भी बोल सकते हैं, है ना। तो ये दोनों इसकी डॉटर सेल्स बनी हैं और इसकी जो ये डॉटर सेल्स हैं, है ना, ये दोनों डॉटर सेल्स इससे जेनेटिकली एंड मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं। What we mean here by genetically and morphologically, हमारा मतलब ये है कि ये जो दोनों बच्चे बने हैं अमीबा के, ये morphologically, morphology is the outer appearance, तो मॉर्फोलॉजी का मतलब है यहाँ पे कि ये जो दोनों ऑर्गेनिजम्स बने हैं ये दिखने में बिल्कुल सेम होंगे। किससे? अपने पेरेंट्स से। इनका पेरेंट कौन है? ये वाला अमीबा, ये पेरेंट है और ये दोनों डॉटर सेल्स हैं, है ना। तो ये दोनों डॉटर सेल्स दिखने में बिल्कुल सेम होंगे किससे? अपने पेरेंट से। इसके अलावा जेनेटिकली, जेनेटिकली मींस इनका जो जेनेटिक मेकअप होगा, जेनेटिक मेकअप मींस इनका डीएनए या जो भी इनका अंदर से सेल का ऑर्गेनाइजेशन है वो भी क्या होगा, बिल्कुल सिमिलर होगा किससे? अपने पेरेंट्स से। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ऑर्गेनिजम्स हमेशा जेनेटिकली एंड मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होते हैं अपने पेरेंट्स से। Remember this point always. Another one is these two daughter cells, ये जो दो डॉटर सेल्स हैं इन्हें हम क्लोन कहेंगे। क्या कहेंगे? क्लोन कहेंगे। क्लोन का मतलब क्या होता है बेटा? क्लोन हम उन्हीं ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं जो जेनेटिकली और मॉर्फोलॉजिकली अपने पेरेंट्स से सिमिलर होते हैं। तो इन दोनों के लिए जो एक टर्म यूज की जाती है that is clone.
ठीक है, आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर होगा। और हमने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कुछ एग्जांपल्स भी देखे थे। चलिए अब आगे मूव करते हैं। तो ये हमारा पॉइंट रह गया था जो हमने कवर कर लिया है। और नेक्स्ट स्लाइड वाज, uh, फिजन। हम फिजन पे पहुँच गए थे और वहाँ हमने फिजन में देखा था एक process binary fission and the another one was multiple fission. Binary fission जैसा कि अभी अमीबा, अमीबा में हमने देखा था, क्या हुआ था कि एक पेरेंट दो इंडिविजुअल में, दो डॉटर सेल में डिवाइड कर जाता है। If the division is taking once, if the division is taking at a time, single, uh, हो रहा है एक टाइम पे, तो उसे हम बोलते हैं binary fission. If the division is taking place many times, तो उसे हम बोलते हैं मल्टीपल फिजन। मल्टीपल फिजन में हमने दो एग्जाम्पल्स पढ़े थे, एक था अमीबा और एक था हमारा Plasmodium which is malarial parasite, है ना, ये हमने पढ़ा था। ठीक है, यहाँ मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगी बेटा, यहाँ पे दो प्रोसेस हैं। अमीबा में मैंने आपको बताया था कि जब फेवरेबल कंडीशन होती है, यानी कि जब एनवायरनमेंट अपने अकॉर्डिंग होता है, तो अमीबा बाइनरी फिजन से डिवाइड करता है। एंड जब एनवायरनमेंट उसके अकॉर्डिंग नहीं होता, जब कंडीशंस अनफेवरेबल होती हैं, तो अमीबा कौन से प्रोसेस से डिवाइड करता है? मल्टीपल फिजन से। और वहाँ मैंने आपको बताया था कि अमीबा पहले अपने चारों तरफ एक कवरिंग डेवलप कर लेगा, दैट इज कॉल्ड एज, क्या बोला था हमने उसे? सिस्ट। सिस्ट कब बनती है? अनफेवरेबल एनवायरनमेंट में। और एक न्यूक्लियस के दो न्यूक्लियस बनने की बजाय काफ़ी सारे न्यूक्लियस बनेंगे, ये हमने देखा था। दो न्यूक्लियस की बजाय काफ़ी सारे न्यूक्लियस बनेंगे, राइट। तो यहाँ पे जो सिस्ट बनने की प्रोसेस है, सिस्ट कब बनी है? जब एनवायरनमेंट कैसा है? अनफेवरेबल है, इन केस ऑफ अमीबा। ठीक है, तो जब जो सिस्ट बनने का प्रोसेस है that is called as encystation. Encystation. Encystation means the process of formation of cyst. Cyst बनने का जो प्रोसेस कहलाया है वो कहलाया है एनसिस्टेशन। और जैसे ही एनवायरनमेंट फेवरेबल हो जाता है, जैसे ही कंडीशंस किस में चेंज हो जाती हैं, फेवरेबल में चेंज हो जाती हैं, तो अमीबा इस सिस्ट को रप्चर कर देता है। अमीबा की जो सिस्ट है वो फट जाती है और फटने के बाद जो जितने भी न्यूक्लियस हैं वो बाहर रिलीज हो जाएँगे और ये मल्टीपल फिजन हो जाएगा। न्यूक्लियस विद देयर साइटोप्लाज्म, यानी कि जितनी नई सेल्स बनी हैं वो बाहर रिलीज हो जाएँगी विद देयर न्यूक्लियस। सिस्ट के रप्चर होने के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? स्पोरुलेशन। स्पोरुलेशन। स्पोरुलेशन क्या होता है? रप्चर, सिस्ट जब रप्चर हो जाती है तो उसे हम कहते हैं स्पोरुलेशन, यानी कि सिस्ट के रप्चर होने के बाद जितने भी न्यूक्लियस थे विद देयर साइटोप्लाज्म बाहर निकल गए और नई काफ़ी सारी सेल्स बन गई। This process is called as sporulation. I hope आपको ये क्लियर होगा। Moving to our next slide.
Hmm, so here I have shown you a diagram कि मैंने आपको ये बताया था कि, अ, बेटा जो, अ, फिजन का प्रोसेस होता है that can take place with any of the axis, है ना। It could take place with longitudinal axis, can take place with transverse axis और ऑब्लिक एक्सिस और एनी प्लेन ऑफ डिवीजन, ठीक है, किसी से भी ये हो सकता है। तो यहाँ हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे जिसमें जो फिजन का प्रोसेस है वो अलग-अलग चीज़ों से हो रहा है। The first one, और फर्स्ट एग्जाम्पल इज यूग्लीना। कौन सा एग्जाम्पल है फर्स्ट? यूग्लीना। यूग्लीना में जो बाइनरी फिजन का प्रोसेस होता है वो कौन सी एक्सिस से होता है? लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से। आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये जो हमारे पास है ये यूग्लीना है। पहले यहाँ पे इसमें एक ही फ्लैजेला प्रेजेंट है। उसके बाद मैंने स्टार्टिंग के फर्स्ट लेक्चर में आपको एक बात बताई थी कि अगर कोई भी चीज़ डिवाइड कर रही है, अगर मुझे इस पेन को डबल करना है तो मुझे, अ, मेरे पास पूरा मटेरियल होना चाहिए इसके सिंथेसिस का। तो अगर कोई भी चीज़ डिवाइड कर रही है तो पहले उसका जो मटेरियल है वो डुप्लीकेट होगा, डबल सिंथेसिस होगी, है ना। तो यहाँ पे यूग्लीना में एक फ्लैजेलम था, है ना, उसके बाद दो फ्लैजेलम बने, न्यूक्लियस ने डिवाइड करना स्टार्ट किया और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस मतलब इस लंबे तरीके से, लंबे डिवीजन से ऐसे मैंने इसको कट किया है, ठीक है। इससे क्या हुआ, इसमें डिवीजन हुआ और फाइनली कितने यूग्लीना बन जाएँगे, दो डोटर सेल्स बन जाएगी यूग्लीना की। तो यूग्लीना वो एग्जाम्पल है जिसमें जो डिवीजन है वो कौन सी एक्सिस से होता है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से। अब हम एक एग्जाम्पल देख रहे हैं ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन का। ट्रांसवर्स एक्सिस ये होती है, ठीक है। ट्रांसवर्स एक्सिस, हम जब किसी चीज़ को ऐसे कट करते हैं दैट इज ट्रांसवर्स एक्सिस। तो हमारे पास ट्रांसवर्स एक्सिस के एग्जाम्पल में कौन है, पैरामीशियम। पैरामीशियम में देखिए आप स्लिपर जैसा स्ट्रक्चर है इसका, ठीक है, और इसमें जो डिवीजन हो रहा है वो किससे हो रहा है, ऐसे ट्रांसवर्स एक्सिस से हो रहा है। और फाइनली ये जाके कितनी डॉटर सेल्स बन जाएँगी, दो डॉटर सेल्स बन जाएगी। इसमें न्यूक्लियस भी दो होते हैं, ठीक है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अच्छा, एक है irregular binary fission. Irregular binary fission मतलब जो प्लेन ऑफ एक्सिस है वो डिसाइडेड ही नहीं है, किसी भी एक्सिस से डिवीजन हो सकता है। तो ये इरेगुलर बाइनरी फिजन जो है वो किस में होता है, अमीबा में, क्योंकि अमीबा एक इरेगुलर ऑर्गेनिज्म है और यहाँ पे बाइनरी फिजन किसी भी एक्सिस से हो सकता है। आप एक सेकेंड के लिए just keep a watch to this slide कि यहाँ पे मैंने कौन से एग्जाम्पल्स दिखाए हैं और उनमें किस एक्सिस से डिवीजन हो रहा है, ठीक है। मे बी आपको ये समझ आ गया होगा कि what is the axis of division, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं अब हम। हम्म, uh, this is the topic phases of life. ये हमने, uh, मे बी स्किप कर दिया था, है ना। अब हम इसको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। ये एक छोटा सा टॉपिक है phases of life. Phases of life क्या होता है बेटा, कि लाइफ में हम किस किस तरह की स्टेज क्रॉस करते हैं, है ना, किस किस टाइप की स्टेज हमने क्रॉस की है, that is called as phases of life. एक फेज कैसा है, दूसरा फेज हमने कैसे क्रॉस किया है, थर्ड फेज कैसा आया है। लाइफ में अलग-अलग फेज चलते रहते हैं। Phase is not the situations, phase is कि हम किस तरह की, अ, मतलब हमारा बॉडी जो है वो किस तरह से रही है उस फेज में, है ना। चलिए, तो हमारा यहाँ पे कुछ फेज हैं। First phase is birth. Birth जो है फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहले तो हम जन्म लेते हैं, ठीक है। Second phase is juvenile phase और वेजिटेटिव फेज। जुवेनाइल फेज और वेजिटेटिव फेज से क्या मतलब है बेटा, कि जब हमारी ग्रोथ हो रही होती है, है ना, जब हमारा क्या हो रही होती है, हमारी बॉडी की ग्रोथ हो रही होती है, हम, अ, जो रिप्रोडक्टिव फेज से पहले का जो फेज होता है, जहाँ पे हमारे सब, अ, बॉडी ऑर्गन्स या सब चीज़ें प्रॉपरली ग्रो कर रही होती है, है ना, मैच्योरिटी से पहले, तो that phase is called as juvenile phase. हम ये कह सकते हैं बचपन, ठीक है, हमारा जो बचपन होता है, बचपन इज जुवेनाइल फेज और वेजिटेटिव फेज, जहाँ पे हम मैच्योर नहीं हुए हैं, हमारी बॉडी सब चीज़ों की तैयारी कर रही है, still it is preparing to get mature, तो वो हमारा जो फेज है that is called as juvenile और vegetative phase. Third one is reproductive और maturation phase. You are, uh, well known with this that reproductive और maturation phase is indicating by the term कि यहाँ पे जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो रिप्रोडक्टिवली मैच्योर हो जाते हैं। रिप्रोडक्टिवली मैच्योर होने का मतलब क्या है, they can reproduce, they can give birth to their young ones, वो चाइल्ड प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो that phase is called as reproductive और मैच्योरेशन फेज, ठीक है। And the next one is ageing और senescent phase. Ageing, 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 uh, से हमारा, uh, क्या मतलब है कि बुढ़ापा आ गया है, है ना। द फेज, uh, जिस पे क्या हो जाती है हमारी रिप्रोडक्टिव, uh, जो मैच्योरिटी है, अ, जहाँ पे हमारे जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो काम करना धीरे-धीरे कम कर देते हैं और बंद कर देते हैं, है ना, जहाँ पे हम रिप्रोडक्शन के प्रोसेस से गो थ्रू नहीं हो सकते, जहाँ हमारा बुढ़ापा आ जाता है, that called, that phase is called as ageing और senescent phase. And the final one is जो सबके साथ होना ही है, दैट इज नेचुरल डेथ। बेटा it is not compulsory that every human और every organism go through the all phases of life, ऐसा ज़रूरी नहीं है। किसी की किसी भी वजह से डेथ हो सकती है, ऐसा भी हो सकता है कि किसी की डेथ बचपन में हो जाए, ये भी हो सकता है कि किसी की रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी होते ही डेथ हो जाए, किसी की बर्थ के बाद ही डेथ हो जाए, तो ये चीज़ें कुछ भी डिसाइडेड नहीं है। हो सकता है कि सब लोग सारे फेज कवर करें ही ना, हाँ बहुत से लोग करते भी हैं, बहुत से लोग नहीं भी करते हैं, ठीक है। अब यहाँ एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, यहाँ देखिए आप, बटरफ्लाई के बनने का प्रोसेस दिया हुआ है। बर्थ के बाद जो वेजिटेटिव फेज आता है, ठीक है, उसके बाद अडल्ट फेज आता है और फाइनली एजिंग वाला फेज आता है। ऐसे ये लीफ में तो आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा, ये एक बहुत अच्छी पिक्चर है, मैं बहुत इफेक्टिव हूँ इस पिक्चर, इफेक्टेड हूँ इस पिक्चर से। देखिए यहाँ पे एक लीफ है हमारे पास, है ना। लीफ जो है वो क्या कर रही है, पहले, अ, ग्रीन है, है ना, यानी कि जस्ट उसका बर्थ हुआ है, ठीक है। फिर वो अपने, अ, मैच्योरिटी के फेज से गुजर रही है और मैच्योरिटी के फेज से गुजरते गुजरते, है ना, उसका एक रिप्रोडक्टिव फेज आया एंड then reproductive phase से होते होते उसका कौन सा फेज आ गया, ये देखिए ये रिप्रोडक्टिव फेज आ गया, इधर से कौन सा फेज आ गया, एजिंग वाला फेज आ गया और फाइनली उसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो हर ऑर्गेनिज्म के साथ सेम प्रोसेस फॉलो होता है, वो जन्म लेता है, उसका बर्थ होता है, उसका, अ, ग्रोथ होती है, ग्रोथ होने के बाद रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है, एजिंग होती है एंड फाइनली क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो every organism follow up the same process for their life, है ना। चलिए हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। हम्म, अब हम करेंगे बडिंग का प्रोसेस, है ना। अब हम आ चुके हैं अपने next type of asexual reproduction पे, विच इज बडिंग, है ना। हमने अपना एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइप कंप्लीट कर लिया है, विच वाज बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन। अब हम अपने उस पे बडिंग के फेज पे आ चुके हैं। अब यहाँ हम अपना बडिंग देखने वाले हैं। तो बडिंग देखिए बेटा, बडिंग के अंदर क्या होता है, सबसे पहले तो हमारा जो पेरेंट होता है, देखिए ये पा-, हमारे पास क्या है, बडिंग में हम एक एग्जांपल ले रहे हैं यहाँ पे ईस्ट। बडिंग में होता क्या है एक्चुअल में, बडिंग में क्या होता है बेटा कि पहले जो ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी पे एक आउटग्रोथ होती है, ठीक है। ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी पे एक आउटग्रोथ हुई, जब वो आउटग्रो, वो आउटग्रोथ क्या करती है, धीरे धीरे ग्रो करती है, और जब वो आउटग्रोथ ग्रो करती है, जैसे ही वो आउटग्रोथ ग्रो करेगी, जब वो इंडिपेंडेंट हो जाएगी, मतलब वो इतनी इंडिपेंडेंट हो जाए कि वो अपने आप सर्वाइव कर सके, तो वो जो आउटग्रोथ है जिसे हमने बड बोला है वो क्या हो जाएगी, पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाएगी, और डिटैच होने के बाद that can survive as an independent individual. हम यहाँ पे एक, मैं सॉरी मैं एक बार स्लाइड चेंज कर रही हूँ, है ना, I am, I want to show something. यहाँ देखिए ये हमारे पास एक ऑर्गेनिज्म है ईस्ट। ईस्ट यहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म दिया हुआ है, that is a very common example of budding. Yeast हमारे पास एक ऑर्गेनिज्म है, ये हमारा ईस्ट है, बहुत ही खूबसूरत सा दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये ईस्ट है, ईस्ट की बॉडी पे यहाँ पे एक आउटग्रोथ बनी, एक आउटग्रोथ ने जन्म लिया, that outgrowth is called as bud. यही हमारा क्या है, बड है, और इसी बड की फॉर्मेशन की वजह से प्रोसेस का नाम दिया गया बडिंग, ठीक है। तो यहाँ पे बड का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। जैसे ही बड का फॉर्मेशन होता है बेटा, that bud starts growing, taking nucleus, है ना। यहाँ पे न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, ईस्ट में एक न्यूक्लियस है, ठीक है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, न्यूक्लियस का डिवीजन हुआ और एक न्यूक्लियस रह जाता है पेरेंट बॉडी में और अनदर न्यूक्लियस ट्रांसफर हो जाता है बड में, ठीक है। न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, एक न्यूक्लियस पेरेंट बॉडी में रहा, दूसरा न्यूक्लियस ट्रांसफर हो गया, अ, बड में, ठीक है। बड की धीरे-धीरे ग्रोथ होने लगती है। अब देखिए यहाँ बड छोटा था, इस स्टेज में जाके बड क्या हो गया है, पहले ये हमारा ईस्ट है, ईस्ट के बाद बड छोटा था, बड बड़ा होने के बाद ऐसा हो गया है, ठीक है।
जब ये बड इतना बड़ा हो जाए, जिसे हम कहते हैं ना कि, अ, बच्चा अब इतना बड़ा हो गया है कि वो आराम से खुद से रह सकता है, खुद से सर्वाइव कर सकता है, है ना। इसी तरह से बड इतना बड़ा हो गया है कि वो अपने आप से सर्वाइव कर सकता है, उसको अब पेरेंट बॉडी से अटैच रहने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे वो क्या करेगा, ये जो बड है वो डिटैच हो जाएगा पेरेंट बॉडी से, और डिटैच होने के बाद यहाँ ये डिटैच हो गया, और ये जो बड है, एक न्यूक्लियस इसमें रह गया, एक न्यूक्लियस इसमें आ गया, इसके पास अपना साइटोप्लाज्म है, इसके पास अपना साइटोप्लाज्म है, दोनों के पास अपना अपना कंटेंट है। ये वाला जो था ये था पेरेंट, ये है हमारा न्यू बड। ये जो बड है अब इतना बड़ा हो चुका है कि it can survive independently in the environment, independently in the environment. अब ये अकेला सर्वाइव करेगा और ये जो बड है इससे एक नए ईस्ट की फॉर्मेशन हो जाएगी। तो एक तो हमारा था पेरेंट बॉडी, है ना, और एक हमारा है बडिंग से जो नया बड बनाया। Have you noticed a difference between fission and budding here? आपने देखा होगा कि जब फिजन का प्रोसेस हुआ था, फिजन का प्रोसेस हुआ था और जहाँ पे दो, अ, दो अमीबा बन गए थे, अमीबा की दो डॉटर सेल्स बन गई थी पेरेंट बॉडी से, the parent body disappeared there. वहाँ पे जो दो डॉटर सेल्स बनी उसके बनने के बाद पेरेंट बॉडी दिखी ही नहीं, गायब ही हो गई, है ना। बट यहाँ पे parent body still stays in the environment. यहाँ पे बड बना, बड डिटैच हुआ, उससे एक नया ईस्ट बना, but the parent body is same. तो बडिंग और, अ, फिजन में एक ये, अ, डिफरेंस नोटिस, नोटिसेबल डिफरेंस है that the parent body disappears in, uh, budding और, अ, sorry parent body disappears in fission and remains, uh, stays in budding. ठीक है, तो यहाँ पे पेरेंट बॉडी क्या है, रह गई है। अच्छा, उसके बाद नीचे आप एक डायग्राम देख रहे हैं हाइड्रा का। हाइड्रा में क्या हो रहा है, हाइड्रा में देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पे बडिंग का सेकंड एग्जांपल है हाइड्रा। हाइड्रा में हमारे पास क्या हो रहा है, ये हाइड्रा है और इस हाइड्रा की बॉडी पे यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ग्रोथ हो रही है बड की। किसकी ग्रोथ हो रही है, बड की ग्रोथ हुई है हाइड्रा में। और बड की ग्रोथ होने के बाद सेम प्रोसेस फॉलो अप होगा बेटा। सेम प्रोसेस में क्या होगा कि पहले बड की ग्रोथ हुई है, उसके बाद जो बड है वो पूरा ग्रो करेगा जब तक पेरेंट बॉडी के साथ रहेगा, जब तक कि वो एनवायरनमेंट में खुद से अकेला ना रह सके, तो तब तक वो पेरेंट बॉडी से अटैच्ड ही रहेगा। उसके अटैच होने के बाद अब देखिए उसके बाद क्या हुआ है, यहाँ ये बड ग्रो किया, पेरेंट बॉडी से अटैच रहा, ठीक है। एक टाइम ऐसा आएगा कि ये अकेला एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर सकता है, तो उस टाइम पे जो बड है वो पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाएगा और एक नए हाइड्रा की फॉर्मेशन करेगा, जैसा कि इस प्रोसेस में आपको दिखाई दे रहा है। तो ये हमारा प्रोसेस था बड, ठीक, ब-, अ, सॉरी, प्रोसेस था बडिंग, ठीक है बेटा। यहाँ ना Moving back to our previous slide, budding के दो टाइप्स दिए हुए हैं। The first one is exogenous budding, second one is endogenous budding. In budding के दोनों टाइप में क्या डिफरेंस है कि अगर जो बड की ग्रोथ है, इफ बड जो है grows outside the parent body और on the parent body, outside parent body, मतलब बड जो है वो पेरेंट बॉडी के ऊपर ग्रो होता है, साथ में ग्रो होता है। आउटसाइड ना बोल के हम यहाँ ऑन भी बोल सकते हैं, एट भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। बड अगर, अ, ग्रो हो रहा है पेरेंट की बॉडी के ऊपर, यहाँ देखिए हाइड्रा में जो बड हुआ इसकी बॉडी के ऊपर ग्रो हुआ, ईस्ट में जो बड हुआ इसकी बॉडी के ऊपर ग्रो हुआ, हाइड्रा में जो बड हुआ बॉडी के ऊपर, ईस्ट में भी, है ना। ऐसा ही अगर बड बॉडी के ऊपर ग्रो करे तो उसे हम बोलते हैं एक्सोजेनस बडिंग। एक्सो जो है ना बेटा, यहाँ पे एक्सो वर्ड का मतलब होता है आउटर, मतलब बड अगर आउटर पार्ट में ग्रो कर रहा है तो that is called as exogenous budding. और अगर बड अंदर की तरफ ग्रो करे, बॉडी के अंदर, इनसाइड बॉडी के अंदर ग्रो करता है तो that is called as endogenous budding. देखिए यहाँ देखिए एंडोजेनस बडिंग का एग्जांपल है स्पंजेस। ये हमारे पास एक स्पंज है, इसका ये इंटरनल स्ट्रक्चर हमें दिखाया हुआ है, ठीक है। आप अभी इस पे बडिंग का प्रोसेस हम पढ़ रहे हैं तो आप इस पे ध्यान दीजिए एक बार। स्पंज में कैविटी होती है, स्पंजोसील, ठीक है। स्पंज के बॉडी के अंदर कैविटी होती है, मतलब स्पेस होता है जहाँ से पानी आता है, न्यूट्रिशन लाता है, पानी बाहर जाता है, उस कैविटी को हम बोलते हैं स्पंजोसील, ठीक है। स्पंज में जब रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है, बडिंग का प्रोसेस होता है, तो बड की फॉर्मेशन उसकी बॉडी के अंदर होती है। ये अंदर वाली मेम्ब्रेन है, ये बाहर वाली मेम्ब्रेन है, ठीक है। ये किसकी फॉर्मेशन हो गई है, स्पिक्यूल्स की फॉर्मेशन हो गई है। तो बडिंग का प्रोसेस जो है वो उसमें कहाँ होता है, अंदर की तरफ होता है, अंदर के सरफेस पे बडिंग होती है, तो उसे हम कहते हैं एक्सोजेनस टाइप ऑफ बडिंग, ठीक है। क्लियर है? तो एक्सोजेनस में बडिंग क्या होगी, एंडोजेनस में, सॉरी एंडोजेनस में बडिंग क्या होगी, बड अंदर की तरफ ग्रो करेंगे और जब वो रिलीज हो जाएंगे बॉडी से, रिलीज होने के बाद वो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करेंगे। I hope आपको क्लियर होगा बडिंग का प्रोसेस किस तरह से होता है। चलिए अब हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं, फ्रेगमेंटेशन। तो अब हम आ चुके हैं फ्रेगमेंटेशन के प्रोसेस पे। देखिए बेटा, फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है। इसके अंदर क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस जो है कॉमनली मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स में होता है। किसमें? जो कुछ सेल्स के बने होते हैं, but not from a single cell. Multi cellular organisms के अंदर फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस होता है। और ये एक टाइप का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। आप जानते हैं हम सारे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइप्स पढ़ रहे हैं। इसमें क्या होगा, जो पेरेंट बॉडी होगी, this one is parent body, this one is parent body. Parent body क्या होगी, कुछ फ्रेगमेंट्स में टूट जाएगी, कुछ टुकड़ों में अपने आप टूट जाएगी अंडर फेवरेबल एनवायरनमेंट। ठीक है, फेवरेबल एनवायरनमेंट में टुकड़ों में टूट जाएगी। तो यहाँ जब वो टुकड़ों में टूट रही है, ये देखिए एक फ्रेगमेंट, ये दूसरा फ्रेगमेंट और ये तीसरा फ्रेगमेंट। यहाँ ये हमारी पेरेंट बॉडी है और ये तीन फ्रेगमेंट्स में टूट गई है। Three fragments are not fixed, the parent body can divide in any number of the fragments. ठीक है, कितने भी नंबर में वो टूट सकती है। बात यहाँ पे क्या है कि बॉडी के जितने फ्रेगमेंट्स बनेंगे, बॉडी के जितने भी फ्रेगमेंट्स बनेंगे, हर फ्रेगमेंट एक नया इंडिविजुअल ग्रो करेगा। देखिए ये फर्स्ट फ्रेगमेंट से पूरा इंडिविजुअल बन गया, सेकंड से भी पूरा और थर्ड से भी पूरा। ऐसा जो प्रोसेस है, फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस है, वो कुछ स्पंजेस में और एक कॉमन एल्गी है जिसके अंदर ये होता है, that is called as spirogyra. तो ये जो हमारा जो खूबसूरत सा डायग्राम दिखाया हुआ है, ये डायग्राम बहुत ही अच्छा सा दिख रहा है, एक थ्री डी डायग्राम, जहाँ पे देखिए ये जो एल्गी है इसका नाम है स्पायरोगायरा। स्पायरोगायरा हमारी एक मल्टीसेलुलर एल्गी है और इसकी बॉडी में ये आपको कुछ लाइंस दिखाई दे रही होंगी। ये लाइंस क्या करती हैं, फ्रेगमेंट्स टूटने में हेल्प करती हैं, मतलब फ्रेगमेंट्स को डिवाइड करती हैं। और जैसे ही फ्रेगमेंट्स टूट जाते हैं, हर फ्रेगमेंट एक नया इंडिविजुअल में ग्रो कर जाता है। ठीक है बेटा, एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, अ, जब भी कोई पार्ट पूरा पार्ट बना रहा है, अभी हम रीजनरेशन में भी पढ़ेंगे, तो अगर एक पार्ट से पूरा ऑर्गेनिज्म बन रहा है, that is related to the stem cells. Stem cells आगे जाके आप पढ़ेंगे। स्टेम सेल मैंने यहाँ पे एक टर्म यूज किया है। स्टेम सेल से क्या मतलब है कि ऐसी सेल्स, बॉडी में ऐसी सेल्स या ऐसे पार्ट जो पूरी बॉडी को वापस से क्या करवा सकते हैं, ग्रो करवा सकते हैं। मतलब मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, जैसे, अ, कुछ भी पार्ट कट जाए, मान लीजिए इस पेन का ये कैप टूट गया है, है ना, तो अगर इस कैप से पूरा पेन वापस से बन जाए, है ना, तो ऐसा ही यहाँ पर हुआ है कि फ्रेगमेंट्स टूटे और फ्रेगमेंट से क्या बन गया, नया इंडिविजुअल बन गया। तो इन बॉडी में, इनकी बॉडी में क्या होती है, एक स्टेम सेल्स होती है। Stem cells are the kind of cells which can, uh, make the whole body again. हमारी भी जो स्टेम सेल्स है, हमारी एम्ब्रियोनिक स्टेज में भी, है ना, फोर सेल्स की एम्ब्रियोनिक स्टेज में हम अपनी स्टेम सेल्स निकाल सकते हैं और उस स्टेम सेल से हमें पूरे को तैयार किया जा सकता है। तो स्टेम सेल वो सेल है जो पूरी बॉडी को बनाने में हेल्प करती हैं। चलिए नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। Next part is spore formation. उससे पहले, स्पोर फॉर्मेशन को डिस्कस करने से पहले मैं यहाँ पे आपके साथ रीजनरेशन का प्रोसेस डिस्कस कर रही हूँ। उसका एक रीजन है दैट रीजनरेशन और fragmentation is kind of same same, है ना। तो रीजनरेशन के प्रोसेस में क्या होता है बेटा, देखिए रीजनरेशन में क्या होगा, यहाँ पे दो टाइप का रीजनरेशन दिया हुआ है। इसमें क्या होता है, ऑर्गेनिज्म की पूरी बॉडी, ऑर्गेनिज्म की पूरी बॉडी उसके कुछ पार्ट से बन जाती है, या फिर जो कटा हुआ पार्ट है वो ग्रो कर जाता है। यहाँ देखिए हमारे पास रीजनरेशन में कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। फर्स्ट वन इज प्लेनेरिया, ये प्लेनेरिया है, ठीक है। अब यहाँ प्लेनेरिया में देखिए, ये प्लेनेरिया का ऑर्गेनिज्म था, ये प्लेनेरिया था, वो दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ और दोनों ही पार्ट्स ने, मतलब दो पार्ट्स में कट हुआ, एक साइड उसका फेस है, एक साइड उसका टेल पार्ट है, है ना, बट दोनों ही पार्ट्स ने पूरी बॉडी डेवलप कर ली, है ना। ये हुआ प्लेनेरिया में। इसी तरह से यहाँ पे देखिए हाइड्रा में, हाइड्रा में भी बॉडी ऐसे कट हुई, ठीक है, हाइड्रा में भी पावर ऑफ रीजनरेशन मिलता है, प्लेनेरिया में भी मिलता है। ऐसे बॉडी कट हुई और दोनों ही पार्ट्स ने क्या ग्रो कर लिया, नया हाइड्रा ग्रो कर लिया। हाइड्रा में दोनों प्रोसेस शो होते हैं बेटा, बडिंग भी शो होता है और रीजनरेशन भी शो होता है। थर्ड वन इज स्टारफिश। यहाँ पे देखिए स्टारफिश का डिवीजन हुआ और दोनों पार्ट्स ने क्या बना ली, नई स्टारफिश बना ली। अगर किसी भी पार्ट से पूरी बॉडी का डेवलपमेंट हो सकता है, so such kind of regeneration is called as morphallaxis. Morphallaxis, morphallaxis का मतलब क्या है कि अगर कोई भी पार्ट है बॉडी का, उसे पूरी बॉडी की ग्रोथ हो गई तो that is called as morphallaxis. और अगर बॉडी का कोई पार्ट कट जाता है, ठीक है, बॉडी का कोई पार्ट कट गया तो कटा हुआ तो पार्ट वेस्ट हो गया, कटा हुआ तो पार्ट डेड हो गया, लेकिन उस कटे हुए पार्ट की जगह नया पार्ट आ जाता है तो उसको हम बोलते हैं एपीमॉर्फोसिस। क्या बोलते हैं? एपीमॉर्फोसिस। ऊपर वाला जो पार्ट है वो है मॉर्फोलेक्सिस, नीचे वाला जो पार्ट है वो है एपीमॉर्फोसिस। एपीमॉर्फोसिस में यहाँ आपको दिखाया हुआ है एक हाथ जैसा स्ट्रक्चर कुछ कट गया है, ठीक है, कटने के बाद यहाँ पे घाव हुआ, वो धीरे धीरे रिपेयर होने लगा, रिपेयर होने के बाद वापस से नया हाथ ग्रो कर गया, लेकिन ये जो कट पार्ट था ना, ये जो कटा हुआ हाथ था, ये वेस्ट हो चुका है, इससे अब पूरा जो नीचे वाला हैंड है वो नहीं बन सकता। तो दिस प्रोसेस इज एपीमॉर्फोसिस। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, मैंने ये बोला कि, अ, मॉर्फोलेक्सिस में क्या होता है कि अगर बॉडी दो पार्ट में या तीन पार्ट में कहीं से भी कट गई है, ठीक है, तो जितने भी मतलब जो भी पार्ट्स हैं सबसे नए इंडिविजुअल बन जाएंगे। और एपीमॉर्फोसिस में क्या होगा, जो पार्ट कट गया वो तो कट गया, वेस्ट हो गया, उस पार्ट की जगह तो नया पार्ट आ जाएगा, लेकिन जो कटा हुआ पार्ट है उससे पूरी बॉडी दोबारा नहीं बनेगी, वो वेस्ट हो चुका है। ऐसे एग्जाम्पल आप अपनी डेली लाइफ में बहुत बार देखते हैं, लिजर्ड, है ना। लिजर्ड में क्या होता है, लिजर्ड की टेल जब कट जाती है तो उसकी जगह रीजनरेशन के प्रोसेस से नई टेल ग्रो हो जाती है। स्टारफिश में भी नई आर्म ग्रो होती है।
नई टेल ग्रो हो जाती है, लेकिन जो टेल डेड हो चुकी, ये मैं यहाँ पे एक बहुत गंदी सी लिजर्ड बनाती हूँ, ये मैंने यहाँ पे कुछ गंदी सी लिजर्ड बनाई, ठीक है, और मैंने इसकी टेल को कट कर दिया। टेल कट होने के बाद ये जो टेल है ना, ये टेल तो हो चुकी है वेस्ट, इस टेल से कुछ नहीं हो सकता, लेकिन ये जो बची हुई अजीब सी लिजर्ड थी, इसकी जो टेल कट चुकी है उसकी जगह पे क्या आ जाएगी, नई टेल आ जाएगी, ठीक है। So this process is called as epimorphosis. चलिए, उम्मीद करती हूँ आपको रीजनरेशन भी क्लियर होगा। अब हम वापस से आ जाते हैं अपने स्पोर फॉर्मेशन के प्रोसेस पे। ये हमारी लास्ट प्रोसेस है आज की क्लास का। और स्पोर फॉर्मेशन में क्या होता है, देखिए स्पोर फॉर्मेशन में हमारे पास जो बॉडी है उस पर क्या बन जाते हैं, स्पोर्स की ग्रोथ हो जाती है। और स्पोर्स की ग्रोथ होने के बाद जितने स्पोर्स हैं उससे उतने ही नए इंडिविजुअल बन जाते हैं। क्या होता है कि अनफेवरेबल एनवायरनमेंट में, ये प्रोसेस थोड़ा सा बड़ा है बेटा, और ये आपने कॉमनली देखा होगा राइजोपस में। राइजोपस इज ब्रेड मोल्ड, है ना, जो हमारी ब्रेड पे जो फंगस लग जाती है that is Rhizopus, है ना। और राइजोपस का जो कॉमन मेथड ऑफ डिवीजन है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, that is spore formation. वो स्पोर फॉर्मेशन की हेल्प से क्या करती है, डिवाइड करती है। उसकी बॉडी में क्या होता है, स्पोर्स की ग्रोथ होती है और जितने इंडिविजुअल स्पोर्स होते हैं वो उतने ही नए ऑर्गेनिजम्स में बन जाते हैं। ये मैंने स्पोर फॉर्मेशन का जस्ट आपको एक इंट्रो दिया, दिया था। ये थोड़ा सा बड़ा प्रोसेस है, है ना। अपने फर्दर टॉपिक्स के साथ नेक्स्ट क्लास में हम कोशिश करेंगे कि हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाए। अपने आगे के टॉपिक्स के साथ हम स्पोर फॉर्मेशन को दोबारा डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है और इसका काफ़ी सारा प्रोसेस बचा हुआ है। मैंने जस्ट आपको एक इंट्रो दिया, इसके साथ ही हम कुछ और टॉपिक्स पढ़ेंगे और ट्राई करेंगे कि नेक्स्ट क्लास में हमारा चैप्टर एंड हो जाए। I hope आपका सेशन, आज का सेशन आपको बिल्कुल आप लोगों को क्लियर होगा और जितने भी प्रोसेसेस मैंने पढ़ाए हैं वो आपको क्लियर हो, होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो आप वो भी बता सकते हैं। जैसे भी आपके व्यूज़ हैं you can define there. और स्पोर फॉर्मेशन को हम कंटिन्यू करते हुए मूव करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। आज के सेशन को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Okay, bye guys, have a nice day.